हेलो, जय श्री राम सभी को और सभी को बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सपोर्ट करने के लिए, मुझे देखने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। हालांकि मैंने ऐसा कुछ सोचा तो नहीं था, पर आप लोगों ने बहुत बहुत मेरी आ, मेरे सपोर्ट किए हैं आप लोग मुझे। और <clears throat> सब्सक्राइबर्स इतने आ, लोग मुझे सब्सक्राइब कर रहे हैं, मुझे देख रहे हैं, मेरी बातें सुन रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि पाखंड है, जो भी अपनी अपनी सोच है, है ना। तो मेरी जो सोच थी वो मैं बताती हूँ, अगले की जो सोच है वो कमेंट करके बताते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। भारत ऐसा देश ही है जो अपने अपने मन की बात तो सब लोग कह कह ही सकते हैं एक दूसरे से, है ना। कुछ लोग कहते हैं कि गुरुजी से अगर समाज सेवा कर रहे हैं, इतनी उनमें ईश्वरीय शक्ति है, तो वो क्यों मतलब पैसे क्यों ले रहे हैं। तो मैं बता दूं एक बात आपको, बिना पैसे की ना कोई व्यवस्था नहीं बनती। भाई जिनके पास नहीं है वो उनके लिए तो वो बुरे हो सकते हैं, या फिर उनके लिए ये मन में आता होगा कि भाई हमारे पास पैसे नहीं, मैं जाऊं कैसे। तो वो हम सबकी प्रॉब्लम है, है ना। हमारे पास पैसे नहीं है तो हम उसकी व्यवस्था हमें खुद को करनी है, ईश्वर पर विश्वास रखना है और आगे बढ़ना है। बाकी अगर पैसे नहीं लगते, है ना, पहले भी पहले जो आ, मतलब मतलब आज से 2000 2001 में पैसे बहुत कम लगते थे, पाँच रुपये, दस रुपये, ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, एक सौ एक रुपये इतने तक, तक जाते थे। और भीड़ इतनी होती थी, इतनी होती की थी कि मतलब एक दूसरे को धक्के देते हुए आगे लोग निकल जाते थे। तो वैसे धाम यात्रा करके क्या फ़ायदा। और बहुत ऐसी छोटी छोटी चीज़ों को को लेकर गुरु जी के पास जाते थे जिनका समाधान वो स्वयं कर सकते हैं, है ना। तो अब जब से ट्रस्ट बना, आम वहाँ के जो लोग थे, जो भक्त आते हैं, उन लोगों ने ही अपनी सुविधा के अनुसार गुरुजी से कहा कि एक ट्रस्ट बनाया जाए, ट्रस्ट के अनुसार सारा कार्य किया जाए। तो उसके लिए ट्रस्ट जब बना तो उन्होंने फैसला किया कि हाँ पैसा लेना ज़रूरी है, पैसा लगेगा तभी तो। अब जैसे 2004 से 2008 तक भंडारा चलती थी, उसके बाद पैसे कहाँ से आएंगे भंडारा चलाने के लिए। लोग इतने दूर से आते हैं, उस समय होटल्स नहीं थे, कुछ सुविधा नहीं थी, कहाँ खाते लोग, क्या खाते, कैसे रहते इतने इतने दिन तक। तो उन सभी चीज़ों के लिए पैसे लिया गया। और फिर धीरे धीरे हर अनेक प्रकार की सुविधाओं के लिए, मंदिर निर्माण के लिए, पुराने मंदिर से उठकर नए मंदिर का निर्माण हुआ, वहाँ पे भीड़ लगने लगी, वहाँ इतना बड़ा क्षेत्र में अलग अलग चीज़ों का की व्यवस्था होती ही जा रही है धीरे धीरे।
तो इन सभी चीज़ों के लिए पैसा लगना तो अनिवार्य है, पैसा लगेंगे ही। बाकी आने वाले समय में गुरुजी ने खुद ही बोला है आ, कि पैसे नहीं लगेंगे, तो बोला है तो ज़रूर नहीं लगेंगे, लेकिन जिस दिन पैसे बंद हो गए ना उस दिन हमें ही, हमें और आपको ही दिक्कत होगी। हम और आप धक्के खाते फिरेंगे, हमारे नंबर नहीं आएंगे। तो अब ज़्यादातर लोग जो सही में मुसीबत में हैं, है ना, जो अपने देवता पितर पितरों को उनके लिए पूजा पाठ करना चाहते हैं, उनके बारे में जाना चाह जानना चाहते हैं, उनको मोक्ष देना चाहते हैं, उनको स्थान देना चाहते हैं, या फिर कुछ नेगेटिव चीज़ से लोग परेशान हैं, वैसे लोग या ज़्यादा वहाँ पे जाते हैं। अभी भी कुछ लोग जाते हैं, अपने परिवार की समस्या लेकर जाते हैं, आ, किस कोई अपने बेटा की समस्या, कोई अपने भाई की समस्या, तो कोई अपनी समस्या लेकर वहाँ पे जाते हैं। लेकिन उनकी समस्या ज़रूर उस लेवल तक है जो वो खुद सुलझा नहीं सकते, उनको कोई राह नहीं मिल रहा, तभी वो वहाँ पे जाते हैं। तो उस जगह पे पैसे देकर वो अगर उनको मुसी अपनी मुसीबत से वो मतलब निदान पा सकते हैं तो वो तो लोग वहाँ जाएंगे और पैसा देंगे ही। और अभी तो बहुत लोगों ने जब से ये बात गुरुजी ने बोला कि पैसे बंद कर दिए जाएंगे आने वाले समय में, उस समय से बहुत सारे लोगों ने तो ये भी बोलना शुरू कर दिया गुरुजी को कि गुरुजी कृपया आप ऐसा काम ना करें, क्योंकि जिस दिन पैसे बंद हो जाएंगे बहुत दिक्कत आ जाएंगी। जो लोग जो लोग इमरजेंसी के लिए आते हैं, जिनके काम है बहुत, मतलब अलग अलग तरह के लोग काम कर रहे हैं, है ना, छुट्टियां नहीं मिलती हैं, परिवार देखना है, सब कुछ करना है, तो वो लोग आते हैं और कुछ ज़्यादा पैसे देकर बहत्तर सौ रुपये, इक्यावन सौ रुपये या फिर उससे भी ज़्यादा देकर अपनी परेशानी का हल पूछ कर चले जाते हैं। लेकिन जिस दिन पैसे बंद हो जाएंगे उस दिन आपको और हमें एक नंबर के अनुसार ही जाना होगा, और वो जब टोकन नंबर मिलेगा, और हो सकता है आज तो दस दिन में नंबर आए, लेकिन उस समय हम लोगों का नंबर महीनों महीनों तक महीनों तक हमें वेट करना पड़ सकता है। तो इस चीज़ की परेशानी होगी। हर एक चीज़ की देखिए, हम लोग हर एक चीज़ की कुछ अच्छाइयाँ होती है तो कुछ बुराइयाँ भी होती हैं, सभी हम लोग जानते हैं। तो पैसे अगर नहीं लेंगे तो उसकी भी अच्छाइयाँ है बहुत है और बुराइयाँ भी बहुत है, और पैसे अगर लेते हैं तो उन उसकी भी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ हैं। तो लोग अपने सुविधा के अनुसार ही चलना चाहते हैं। तो वहाँ भी वहाँ के लोग और गुरुजी भी सब कुछ देखते हुए आगे चल रहे हैं, बढ़ रहे हैं और अपने कार्य को, मंदिर के कार्य को आगे बढ़ा रहे हैं।
जो सचमुच मतलब बहुत परेशान हैं, वो लोग वहाँ पे पहुँचते हैं, इंतज़ार भी करते हैं, संयम भी रखते हैं, पूजा पाठ भी करते हैं और उनका, उनकी और उनकी समस्याओं का निदान भी वो वहाँ से सुनकर ही जाते हैं। तो बहुत लोग बोलते हैं कि वो जगह कुछ भी नहीं है, वो जगह ही पाखंड है है ना, वो जगह में गुरु शरण जी, इवन यहाँ तक लोग बोल रहे हैं गुरु जी हिंदू ही नहीं है। तो जितने तरह के लोग उतनी तरह की बातें करते हैं, लेकिन सच्चाई यही है कि वो शुद्ध ब्राह्मण है, हिंदू हैं और जो भी कार्य कर रहे हैं समाज के लिए कर रहे हैं, हिंदू के हित के लिए कर रहे हैं और उसे ही आगे ले जा रहे हैं। हम अभी बहुत जगहों पर भटक चुके हैं, हम बहनें, हम भाई, जितने भी भाई हैं सब बहुत भटक चुके हैं, उनको सही राह दिखा रहे हैं वो। बशर्ते बस हमें समझने की ज़रूरत है कि हम गलत राह में हैं तो सही राह में कैसे जाएं। और अगर वो दिशा दिखा रहे हैं, उन उनकी दिशा को देखना हमारा फ़र्ज है। अगर हम उनकी बात में चले ना, उनकी बातों को सुने अच्छे से, तो हम अपने हिंदू सनातन धर्म को बहुत आगे लेकर जा सकते हैं, जो कि कहीं खो गया है। और खो क्या गया है, मिटता ही चला जा रहा है, लोग सनातन धर्म से हटते ही चले जा रहे हैं। तो एक बड़ा कार्य तो वो ये भी कर रहे हैं कि हमें, हम सभी हिंदुओं को सनातन धर्म की ओर लेकर जा रहे हैं वह फिर से। और जहाँ तक उस धरती की बात है, तो आपने गीता पढ़ा हो या फिर गुरु जी जो भी बातें आपको बताते हैं वो अगर आपने सुना हो तो उसमें उन्होंने चर्चा की है इस बात की कि स्वयं श्री कृष्ण भी वहाँ पे आए, उस धरती पर आए हैं, उस जगह पर आए हैं। और पा, पांडव तो आए ही थे, उनका अज्ञातवास वहीं पे पूरा हुआ था, अपने अज्ञातवास में वो वहीं पे थे, उसी जगह पे थे। बाल हनुमान की पूजा की उन्होंने वहीं पे, उनकी स्थापना की थी। और पांडव ही नहीं, उनके बाद भी कितने ऋषिगण वहाँ पे गए, साधना किए, जिनकी शिक्षा हम आज ग्रहण कर रहे हैं। यह बात तो तय है कि वह धरती, वह जगह पूजनीय है। आप लोग खुद ही बोलते हैं कि उनके पास कोई शक्ति नहीं, उनके पास कुछ विद्या है, तो ठीक है ना, विद्या के साथ ही वो अपने हनुमान जी की आशीर्वाद से सबका भला कर रहे हैं, तो इसमें क्या दिक्कत है? मुझे तो नहीं लगता कि को, कोई भी दिक्कत आनी चाहिए। रही गुरुजी से मिलने की बात, तो अब गुरुजी तो तीन सौ पैंसठ दिन मिलेंगे। अब लोग ये पूछ नहीं सकते कि हमारा नंबर कब आएगा। जो ज़्यादा पैसे देंगे उनका तो चलो, वो तो गुरुजी जानबूझकर उनसे पैसे ले लेते हैं कि ठीक है भाई आपके पास ज़्यादा पैसे हैं तो आप दे कर चले जाओ। लेकिन जो लोग श्रद्धा भाव से कुछ पैसों की पर्ची कटा कर जाते हैं, उनको भी गुरुजी तो देख ही रहे हैं। लेकिन वहाँ जाने वाले, जाने की चाह रखने वाले जो भी लोग हैं, वो बिल्कुल भी निराश मत होइए आप लोग। आप लोग वहाँ ज़रूर पहुँचिएगा, आज नहीं तो कल ज़रूर पहुँच जाइएगा। किसी ना किसी कारण से आप में, आपका, अगर आपके मन में श्रद्धा है ना तो आपको बालाजी महाराज वहाँ पे ज़रूर बुलाएंगे। मुझे कमेंट आता है कि दीदी आप मुस्कुराया कीजिए, तो मैं बता दूँ मैं हमेशा मुस्कुराती ही रहती हूँ और बहुत कम टाइम ऐसा होता है कि मैं सीरियस रहती हूँ। तो मैं तो मुस्कुराती हूँ, आप सभी भी मुस्कुराते रहिए। जय श्री राम।